जय बिहार सरसों तेल, सस्ता नहीं कुछ अच्छा खाइए। ठीक है, रेडी? फोकस कहाँ तक है? ये सब ले रहे हैं? हाँ, स्टार्ट है। नमस्कार, मैं Prakash Chandra और आप देख रहे हैं Prakashvaani. मेरे साथ कैमरे के पीछे हैं मेट्रो Bihari News के चंद्रशेखर जी। संतोष जी वकील हैं, इनसे हम पहले भी बात कर चुके हैं और इनके साथ ये बातचीत के सिलसिले का दूसरा दिन है और आज हम फिर नगर परिषद में होने वाले कुछ ऊपर नीचे उतार चढ़ाव के बारे में बात करने आए हैं, जिसको इनके शब्दों में या जनता के शब्दों में भ्रष्टाचार कहते हैं। भ्रष्टाचार मतलब पिछली बार हमने बात की थी कि जो चलंत शौचालय या मूत्रालय जिसको कहते हैं, टॉयलेट बॉक्स, उसके बारे में बात की थी। उसमें लगभग 40 लाख रुपए के घोटाले की बात आ, सामने आई है, उसका आरोप लगा है, जिसकी जांच चल रही है। आज हम बात करेंगे किसी और विषय के बारे में, जिसमें से अभी जो सबसे प्रमुख मुद्दा है वो है आवास के बारे में। Lalganj में आवास योजना के बारे में जो देखा गया है कि कुछ लोगों को वोट बैंक के आड़ में आवास योजना मिला है, कुछ को नहीं मिला है, जिसको चाहिए उसको नहीं मिला है, जिसको नहीं चाहिए उसको दो दो तल्ला पे मिला है, उसमें भी घोटाला हुआ है, आवास के बदले पैसे लिए गए हैं। ये तमाम आरोप है। हर वार्ड के अलग अलग कहानी, अलग अलग किस्से हैं, जिस पे हम आज वकील साहब से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या असलियत है। उसके पहले भी एक सवाल जो मेरे जहन में है कि चेयरमैन का चुनाव जो इस बार होने वाला है, उसमें चेयरमैन इस बार जनता चुनेगी। इसके पहले वार्ड प्रतिनिधि चुनते थे। जस्ट लाइक एक पार्लियामेंट्री सिस्टम था जिसमें विधायक जैसे सदन का नेता को चुने हुए प्रतिनिधि चुनते हैं, प्रधानमंत्री को सांसद चुनते हैं, मुख्यमंत्री को विधायक चुनते हैं, उसी तरह से अध्यक्ष पद को भी चुने हुए पार्षद चुनते थे। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, इस बार अध्यक्ष पद सीधे जनता चुनेगी। तो पहले तो स्वागत है संतोष जी आपका हमारे दूसरे एपिसोड में।
जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आपके बोलने से पहले हम खुद इतना लंबा चौड़ा बोल दिए। अध्यक्ष के पद का चुनाव होना है, आप भी दावेदारी भरने वाले हैं, है कि नहीं?
जी।
अभी तक क्या है, संशय है कि भर रहे हैं पक्का?
जी बिल्कुल। अभी स्थिति जब क्लियर होगी उसके बाद हम लोग विचार करेंगे। अभी तो स्पष्ट नहीं है कि सीट रिजर्वेशन पर क्या है सरकार का।
मूड तो बना हुआ है ना कि अगर रहता है सब कुछ तो भरेंगे।
बिल्कुल।
ठीक। अध्यक्ष पद इस बार जनता चुन रही है। मेरे मन में जो सवाल है कि अगर जनता अभी तक क्या था कि अगर अध्यक्ष मनमानी करता है तो अविश्वास प्रस्ताव ला के हटा दिया जाता था। Lalganj में ये प्रथा ही चलती थी, दो साल से ज़्यादा कोई टिकता नहीं था। इस बार जब जनता चुनेगी तो जनता उसको हटाना संभव नहीं होगा पाँच साल से पहले। उस स्थिति में अगर अध्यक्ष मनमानी करता है तब क्या उपाय है?
उसका भी नियम है, ऐसा नहीं है कि अध्यक्ष मनमानी करे तो नहीं होगा। पद पर जाने के बाद यह जवाबदेही का पद है, अगर गलत करते हैं तो नगरपालिका अधिनियम में विभिन्न धाराएं हैं, उसके माध्यम से बहुमत से, जैसे 26 वार्ड है तो लगभग 14 वार्ड का पार्षद, 14 पार्षद मिलकर अगर इनके खिलाफ कंप्लेन करेंगे और उस कंप्लेन का जांच होगा, उसमें पाए जाएंगे तो पद से च्युत विभाग इनको कर देगा। उसमें कई धाराएं हैं जिसका हम फिर स्पेशल उस पर बात करेंगे।
जनता चुनेगी उसके बाद भी ये प्रावधान है।
जी बिल्कुल।
तो फिर ये मुख्यमंत्री वाला सिस्टम जो हम अभी बोले कि मुख्यमंत्री को जनता नहीं चुनती, विधायक लोग चुनते हैं, जनता विधायक चुन के भेजती है।
जी। जी।
तो वैसे तो मुख्यमंत्री में भी ऐसा लागू होता है क्या कि मुख्यमंत्री को हटाना चाहे कोई तो क्या होगा?
मुख्यमंत्री पर वैसी नहीं है।
नहीं है।
मुख्यमंत्री का चुनाव तो आप देखते ही हैं कि सदन का, विधानमंडल के किसी सदस्य सदन का, हाँ, वह विधानसभा से या विधान परिषद से, विधानमंडल का दो सदन, विधानसभा और विधान परिषद, वह किसी सदन का सदस्य होना चाहिए।
हम्म हम्म विधायक दल का नेता हुआ एक तरह से वो। हम्म हम्म
अगर नहीं है तो उनको छः माह के अंदर, आज मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण ग्रहण कर लेते हैं तो छः माह के अंदर उनको किसी सदन का सदस्य हो जाना होता है, तो उनका अलग कानून है और इसका यहाँ अलग है।
होना चाहिए। हम्म हम्म ग्रहण करना पड़ेगा। ठीक। हम्म
तो उन पर पद का दुरुपयोग करते हैं, भ्रष्टाचार का आरोप लगता है तो उसकी विभिन्न धाराएं हैं, उसमें पदच्युत हो सकते हैं।
ठीक, हटाने का ये प्रोसेस है।
जी बिल्कुल है प्रक्रिया।
चौदह वार्ड का आप बताएं कितना फिफ्टी परसेंट है क्या है? इक्कीस वार्ड, अभी तो इक्कीस वार्ड है अभी तक,
अभी 26 वार्ड बना है जी, जिसका अभी फाइनल जी राज गजट से अभी नहीं हुआ है।
नया बनने के बाद छब्बीस हो गया है। हम्म
राज गजट में अभी फाइनल पब्लिकेशन होना बाकी है।
हम्म
जो राज गजट में फाइनल पब्लिकेशन होगा वही लागू माना जाएगा। जो अभी प्रोसेस अभी चल रहा है।
ठीक है, मान लीजिए मान लीजिए छब्बीस वार्ड बन गया, चौदह वार्ड तक का आप कह रहे हैं तो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा हुआ तो कुछ थोड़ा सा।
जी जी। फिफ्टी परसेंट तेरह हुआ, तेरह से ज़्यादा तो वैसे ही पार्षद लोग कंप्लेन करेंगे इनके अगेंस्ट में कि पद का दुरुपयोग कर रहे हैं।
हाँ चौदह। किसको कंप्लेंट करेंगे?
नगर विकास विभाग को, जो संबंधित विभाग है, और नगर विकास ने धारा छियासठ के तहत जिला पदाधिकारी वैशाली को बना दिया है जांच करने के लिए कि अब हमारे यहाँ पहले थे सचिव स्तर के लोग जांच करेंगे, अब हो गया कि नगर पंचायत, नगर परिषद के मामले में जिला पदाधिकारी महोदय ही खुद जांच करेंगे और खुद वो अपना प्रतिवेदन देंगे, जिस लाइट में नगर विकास उनको पदच्युत कर सकती है।
अच्छा। हम्म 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 फायदा नुकसान की बात करेंगे, क्या फ़ायदा है, ऐसा क्यों किया, मतलब इससे फ़ायदा क्या होगा लाल जनता को कुछ फ़ायदा होगा कि नहीं होगा?
अब
डायरेक्ट जो जनता चुन रही है अध्यक्ष को, इससे फ़ायदा होगा कि नहीं होगा?
अब फायदा कई अर्थों में है, कई अर्थों में घाटा भी है। तो अब किस आपका कहने का किस
नहीं, जैसे फ़ायदा हो, सरकार ने अगर नियम बनाया है तो उसका अपना एक नज़रिया होगा, फ़ायदा देखी होगी तभी बनाई होगी, ठीक है।
जी।
तो कौन सा फ़ायदा है जिसको सरकार आपके नज़र में क्या है, फ़ायदा क्या है वो?
सबसे पहले सरकार ने यह देखा कि पाँच साल के पूर्व लोग बीच में दो साल अढ़ाई साल के बाद मतलब उठापटक शुरू कर देते हैं, जिससे काफ़ी आर्थिक क्षति होती है, सरकार को भी व्यवस्था करना होता है, चुनाव कराना होता है, तो उससे बचने के लिए एक स्थिर सरकार देने की कोशिश की गई है।
हम्म हम्म हम्म
इस माध्यम से, इस संशोधन के माध्यम से एक स्थिर सरकार देने की कोशिश कर की गई है।
जो खरीद फरोख्त नेपाल कलकत्ता भ्रमण टूर होता था वो सब बंद हो जाएगा।
वह रुक जाएगा जी, वह सब बंद हो जाएगा।
अच्छा, एक वो फायदा होगा।
जी।
एक चीज़ और जो प्लस पॉइंट में ये भी होगा क्या कि पहले था कि नगर परिषद का जो अध्यक्ष है वो किसी दूसरे वार्ड में अगर धांधली होते देखा तो ऑब्जेक्शन कर, कर नहीं करता था, क्योंकि तब उसको वार्ड पार्षद ही चुन रहे हैं, तो वो बाध्य होता था कि अगर हम किसी दबदबा दमखम वाले पार्षद के बाद वार्ड में हस्तक्षेप करते हैं तो वह वह विश्वास प्रस्ताव लेके हमको कुर्सी से गिरा सकता है। अब उसको ये डर नहीं होगा,
बिल्कुल कोई दर्द नहीं होगा।
अब किसी वार्ड में एंट्री मार सकता है कि हाँ गलत कर रहे हो, क्योंकि जवाब उसको जनता को देना है।
जी बिल्कुल। बिल्कुल। जी बिल्कुल। बिल्कुल देना है।
ठीक, नुकसान तानाशाही का कितना डर है, तानाशाह हो सकता है क्या? हालांकि आप उपाय तो बता ही दिए हटाने का, लेकिन फिर भी।
सब हाँ, सबसे बड़ी बात है सर, अच्छे लोग वहाँ जाएंगे, उनका अपोजिशन भी अच्छा लोग होना चाहिए।
हम्म।
ऐसा नहीं कि अध्यक्ष को उपा हटाने के लिए कानून भी है कि वह पद पर जाने के बाद भ्रष्टाचार का मतलब सहारा लेता है, भ्रष्टाचार करता है और अन्य पार्षद भी उनके सहयोग करते हैं, तब फिर तो वही हो गया। उसका पक्ष विपक्ष विरोध होना चाहिए, तभी टिकेगी।
योजना पास करने का क्या नियम है? अध्यक्ष पद का साइन चाहिए होता है उस पर?
चेयरमैन इज नथिंग सर, हम बार बार बोल रहे हैं चेयरमैन इज नथिंग, चेयरमैन कुछ नहीं है, बल्कि चेयरमैन सामूहिक रूप से अपने पावर का उपयोग करते हैं।
कुछ नहीं। हाँ। हाँ।
सामूहिक रूप से मतलब उनका बोर्ड हुआ या उनका स्टैंडिंग कमेटी हुआ।
हाँ।
सिंगल चेयरमैन एक रुपया का योजना पास नहीं कर सकते हैं, जो अभी तक करते आया। लोगों को जानकारी नहीं, नगर पालिका के लोग हमसे कहते हैं पाँच लाख सात लाख तक का पावर है। हमने कहा है कि नगर पालिका के किस अधिनियम में, किस धारा में, सरकार के किस पत्र में यह दिया गया है, जो उस पर दिखाएंगे बहुत सारे।
नहीं, हम तो ये सुनते हैं कि नगर परिषद के अध्यक्ष को पावर होता है योजना पास करने का।
बिल्कुल गलत है। आप, आप जो लोग कहते हैं उनसे पूछिए कि किस धारा के अनुसार चेयरमैन को एक रुपया का भी चेक काटने का अधिकार दिया गया है, धारा बता दीजिए।
जैसे कोई योजना आया, एक हम समझना चाह रहे हैं, योजना आया, कमेटी बनी, फिफ्टी परसेंट पार्षद सहमत है कि हाँ योजना आना चाहिए, चेयरमैन को सामने फाइल चला गया।
जी। जी।
अभी तक यही होता था, उस पर वो सहमति दर्ज करेगा पास कानून।
नहीं सर, वैसे नहीं है।
हम्म।
बोर्ड में कोई मुद्दा जाएगा, जितने भी पार्षद लोग हैं बोर्ड में अपना अपना रखेंगे मुद्दा, या स्टैंडिंग कमेटी उनका है जो स्टैंडिंग कमेटी में रहते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी तक उन्नीस हमारे यहाँ रहा है नगर पालिका नगर पंचायत में, तो पाँच लोगों को मिनिमम बनाना है स्टैंडिंग कमेटी।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो पांच लोग अपना प्रपोजल रखेंगे, वही लोग अपना पास करेंगे।
हम्म। हम्म।
वह प्रपोजल जब पास हो जाएगा और बोर्ड से होना है तो उन्नीस आदमी में से कम से कम दस आदमी,
हम्म। हम्म। सहमत।
कम से कम दस आदमी पास कर दिया।
हाँ। हम्म।
अगर नौ को विरोध भी किया तो बहुमत से ज़्यादा से पास हो गया तो वह लागू माना जाएगा।
कानून लागू माना जाएगा।
जी, कोई योजना लागू मानी जाएगी, करना है।
उसमें कमेटी पास कर दिया, हो गया।
हाँ
नगर परिषद अध्यक्ष का कोई रोल नहीं उसमें?
बिल्कुल, अध्यक्ष उसमें रहेंगे ही रहेंगे। स्टैंडिंग कमेटी में सिंगल अध्यक्ष चाह जाएंगे कि हमको नगर पालिका को बेच देना है तो नहीं बिकेगा।
रहेंगे लेकिन हाँ। कमेटी साइन कर दी, प्रस्ताव अध्यक्ष साइन ना करे।
सर जी, जब बोर्ड का बैठक होगा, स्टैंडिंग कमेटी का बैठक होगा, तब चेयरमैन रहेंगे ही रहेंगे, बिना उनके।
नहीं, उपस्थिति ठीक है, प्रस्ताव पास करना है, आप मान लीजिए अध्यक्ष हैं, कमेटी बनी, वो कहा कि ये योजना पास होना चाहिए, अध्यक्ष पद अर्घ कि नहीं करेंगे।
जी। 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 तो वहाँ देखना है कि अभी मान लेते हैं वर्तमान में उन्नीस वार्ड है, तो अब वहाँ अध्यक्ष उपाध्यक्ष अलग हटाइए, उन्नीस में से बहुमत से पास होगा, चाहे कोई भी किया, वह लागू माना जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
हम आपको शुरू में ही बोले हैं चेयरमैन इज नथिंग इस मामले में, बट बोर्ड इज एवरीथिंग। कहिए कानून दिखा देते हैं, पावर का सामूहिक इस्तेमाल किया जाएगा,
हम्म। तो फिर तो सामूहिक कर रहे तो फिर पद का हमको समझ नहीं आ रहा, आपको समझ में आ रहा है दर्शक तो बताएंगे।
सामूहिक।
फिर जब पावर है ही नहीं तो वो अध्यक्ष किस बात के लिए?
अध्यक्ष किस बात के लिए है? अध्यक्ष तो मतलब वो एक पोस्ट सरकार ने दिया है।
वो फिर बैठ जाइए, बैठ जाइए वो करने के लिए।
अध्यक्ष को तो सरकार ने एक पोस्ट दिया कि आप मतलब गरिमामयी पोस्ट दिया कि आप अपना देख के सर्वोपरि अपना कीजिए, बस यही तक दिया है।
हाँ हाँ, सदन की कार्रवाई चलाइए।
उनको कोई फाइनेंशियल पावर नहीं दिया है कि आप चाहिए तो ये कर लीजिए।
तो जब आप अध्यक्ष इसकी बात कर रहे हैं, जब तानाशाही जो नया प्रोसीड्योर आया है, जनता चुनेगी, अभी तक जो लाभ में बड़ा चला है कि किंग मेकर जो लोग बनते हैं, ठीक है, कि मेरे अंदर में तीन गो चार गो पार्षद है तो भाई अब विश्वास प्रस्ताव जब भी आता है तो दबदबा मेरा रहेगा, उनका पावर कहाँ तक सीज हो रहा है इस प्रस्ताव से?
अब इस प्रस्ताव में तो जनता मालिक है सर, अब सर्वोपरि किंग मेकर जनता हो गई है। अब जनता जिसको चाहे सिर पे ताज पहनाएगी या जनता जिसको चाहे हटा सकती है।
कलम में कुछ पावर भी मिल रहा है कि नहीं? अध्यक्ष पद को अगर जैसा आप कह रहे हैं जनता ने चुना अध्यक्ष पद, फिर वही कमेटी में मैं बैठी, फिर कोई योजना लेके आई जिसमें भ्रष्टाचार भरा पड़ा है, गुट बनाया पार्षद लोग अपना, आधा पार्षद लोग योजना लेके आ गया, जब अध्यक्ष पद को पावर नहीं है, कमेटी पास कर देती है तो योजना तो पास माना जाएगा।
जी, बोर्ड से अगर पास हो गया तो हो गया।
बोर्ड में अध्यक्ष पद भी हैं, अध्यक्ष भी हैं, अब सभापति, लेकिन वो नहीं साइन कर रहे हैं तब।
जी। जी, बिल्कुल बिल्कुल। सर जी, वो साइन करे या नहीं करे, बहुमत से पास हो गया वह पास माना जाएगा बहुमत से।
हम्म। हम्म।
जैसे उन्नीस में से दस आदमी कर दिया, अगर अध्यक्ष नहीं भी किया तो वह माना जाएगा।
तो फिर अध्यक्ष का सभापति का पावर कथी रह गया?
अब उन्हीं से पूछिए जो कहते हैं कि अध्यक्ष ही सर्वोपरि है, उन्हीं से पूछिए।
इतना मारा मारी कहा है फिर चुनाव लड़ने के लिए?
अब वही लोग बताएंगे।
<laughs> आप भी तो लड़ रहे हैं, आप भी बताइए।
नहीं तो हम सफाया करने के लिए जो भ्रष्टाचार हुआ है, गबन हुआ है, lalganj के विकास का बात हुआ है, हक हकूक हकमारी हुई है, हम उसके बात के लिए है।
हाँ, मतलब आप, आप हर से पॉइंट आउट कर दीजिएगा उसका ज़्यादा कि ये गलत है, ये गलत है।
जी बिल्कुल, जो गलत हुआ विरोध करेंगे। अभी तक सर हम प्रोसीडिंग अभी तक बोर्ड का स्टैंडिंग कमेटी का निकाल कर देखे हैं तो उसमें नगर प्रबंधक और कार्यपालक पदाधिकारी भी बोर्ड के बैठक में उपस्थित है।
अच्छा।
क्या कहिएगा, दुर्दिन है नगर पालिका को, जबकि बोर्ड के बैठक में वह रहेंगे, कार्यपालक पदाधिकारी रहेंगे, वो सिर्फ सिग्नेचर करेंगे, लेकिन पक्ष विपक्ष या किसी तरह की बात अवरोध नहीं करेंगे, वो चुपचाप बैठ के देखेंगे, साइन करेंगे।
यो नहीं जनप्रतिनिधि हाँ हाँ। नहीं करें। तो वहाँ उपस्थित रहे तो ये भी तो नहीं पता कि वो विरोध कर रहे थे कि नहीं कर रहे थे।
बिल्कुल किए हुए हैं, साइन है उनका सर जी।
विपक्ष में, विरोध में, सपोर्ट में कि हाँ।
किसी चीज में पक्ष में विपक्ष में उनका साइन है।
आप तो फिर रगड़ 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 दिए होंगे, केस उस किए कि नहीं किया?
वही सब कंप्लेन किया हुआ है जिस पर जिला पदाधिकारी ने।
इतना केस करते हैं आप पे एक और आरोप लगा है कि आप सबसे झगड़े कर रहे हैं, काहे?
सर हम झगड़ा नहीं कर रहे हैं, हम
किसी को तो नहीं छोड़े आप, सारा वार्ड के खिलाफ आप शिकायतें हैं।
सबसे बड़ी बात है कि सर हम त्रस्त हो गए हैं कि कैसे विकास होगा शहर का।
हम्म।
जहाँ जाते हैं सब गड़बड़ी करने वाला, कुछ पब्लिक लोग भी है, जहाँ जाते हैं गड़बड़ी करने वाला, आखिर कैसे सुधार होगा? आप ही खुद बतलाइए कि पूरे शहर में जो शहर की स्थिति है, नारकीय स्थिति है, सड़क के ले लीजिए, नाला का ले लीजिए, सफाई का ले लीजिए, शौचालय का ले लीजिए, बस स्टैंड का ले लीजिए, रोड मतलब इंक्रोचमेंट का ले लीजिए, पोखर का, तालाब का, कुआं का, नहर का, शिक्षा का, स्वास्थ्य का।
हम्म। वही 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 तो पूछना चाह रहे हैं, ऐसे तो फिर कौन बचेगा? सब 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 पे पॉइंट आउट हो गया, सब बेईमान।
जी बिल्कुल गलत है, बिल्कुल सर, बिल्कुल बेईमान है सर, कार्रवाई होनी चाहिए सभी लोगों पर।
ठीक है, अगली टॉपिक पे आते हैं, जो मैं ये तो हम अपना क्वेरी के क्वेरी के लिए पूछ लिए थे आपसे। आवास योजना पे बात करना है आज।
जी।
क्या स्थिति है Lalganj में आवास योजना की, उसके धांधली की और उसके कितना लोगों को मिला है कितना नहीं, क्या लग रहा है आपको?
जी, आवास योजना में काफ़ी धांधली हुई है, कुछ सही लोगों को मिला है और बाकी वोट की राजनीति हुई है।
हम्म। वोट की राजनीति मतलब?
वोट की राजनीति का मतलब कुपात्र लोगों को भी इस योजना से लाभान्वित किया गया है, लगभग सभी वार्डों में।
कुपात्र मतलब क्या?
कुपात्र का मतलब है जो उस योजना के लिए योग्य नहीं थे उन्हें भी दी गई है।
किस बारे में सबसे ज़्यादा घोटाला हुआ होगा?
अब ये तो सर्वे की चीज़ है किस वार्ड में, लेकिन कुछ ना कुछ दो चार पाँच एक दो हो, हर जगह ऐसी शिकायत है।
क्या है आवास योजना का क्या प्रावधान है? पहले ये ब्रीफ में दर्शकों को बता दीजिए कि आवास योजना में क्या था, प्रावधान क्या है?
जी, आवास योजना का प्रावधान है कि जिसके नाम से भारत के किसी शहर में किसी जगह पर कोई पक्का मकान नहीं होगा, वे इस योजना से आच्छादित होंगे।
हम्म।
और इसमें है कि ज्वाइंट फैमिली प्रॉपर्टी, इसमें है कि पति पत्नी के साथ बच्चा जो शादीशुदा नहीं हो उसको भी सम्मिलित किया जाएगा, इंक्लूडिंग है उसमें भी, वही लोगों को एक फैमिली माना जाएगा और उसी को इसका लाभ दिया जाएगा, बशर्ते उस फैमिली का कोई लोगों के नाम से पूरे शहर, पूरे भारत में कोई घर नहीं होगा, होल्डिंग नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
और दुर्दिन है सर, नगर पालिका के कार्यपालक पदाधिकारी से लेकर सभी पार्षद और नगर विकास के लोग नगर पालिका में आवास योजना के लिए लोगों से रसीद मांगते हैं कि होल्डिंग रसीद भी दे दीजिए। भैया जब होल्डिंग रसीद आप दे रहे हैं, उसके नाम से जब होल्डिंग बना हुआ है तो फिर घर बना हुआ है तो कहाँ से वह पात्र होगा?
घर है।
मेरा दावा है कि इसमें 95% धांधली हुई है, जिसके नाम से होल्डिंग बना हुआ है।
होल्डिंग मशीन का मतलब,
आप नगर पालिका में जांच कर लीजिए, होल्डिंग धारियों को दी गई है।
होल्डिंग रसीद का मतलब क्या समझा दीजिए दर्शकों को फिर से।
जी, होल्डिंग रसीद का मतलब हुआ कि आपके नाम से मकान बना हुआ है, आप नगर पालिका को टैक्स देते हैं, वह हुआ,
होल्डिंग रसीद किसको मिलता है? हम्म, वो वो रसीद मांग रहा है आवास देने के लिए।
और उसका होल्डिंग भी ले रहे हैं और तब आवास दे रहे हैं,
अच्छा, मतलब ऑलरेडी होल्डिंग प्रूफ है कि आपको घर है, लेकिन फिर भी आपको आवास के लिए माना गया।
नियम के विरुद्ध जी दे रहे हैं।
तो ये नियम के विरुद्ध ऐसा तो प्रावधान होगा नहीं,
आप बिल्कुल प्रावधान है,
मतलब होल्डिंग रसीद मांगने का थोड़ा ना प्रावधान होगा सरकार के, तो, तो वो क्या कर रहा है लेके?
नहीं है प्रावधान, लेके कर रहा है वो जानकारी ही नहीं है सर। और नहीं ये सब होल्डिंग रसीद जा रहा है राज्य में, जिस दिन राज्य में चला जाएगा या राज्य का लोग जिस दिन जांच कर देगा ना सर, तो जिन लोगों ने इस योजना से जिन जिन लोगों को पर लाभान्वित किया है वे सब जेल में सड़ जाएंगे।
हाँ, होल्डिंग मशीन वाला आंकड़ा कहाँ से लाए आप कि दिया गया?
सर सब नगर पालिका से ही लिए हैं, हमको कहाँ से लेंगे?
पक्का पता है कि होल्डिंग मशीन होल्डिंग रसीद लेके या दिया गया है?
बिल्कुल सर जी बिल्कुल, हम आ, आपको देंगे भी।
तो ये तो फिर वो हो गया ना, जैसे ई भेजा आगे बिहार सरकार को भेजा चाहे राज्य केंद्र से, तो वहाँ वहाँ तो रोक देना चाहिए था, गया ही नहीं।
नहीं गया, नहीं गया यहाँ से सिर्फ पास होने के लिए। अभी तक सर जी पांच phase, phase one, phase two, phase three, phase four, phase five ही पास हुई है योजना जिसको बनाया जा रहा है।
हम्म हम्म
छठा फेज में इन लोगों ने भी भेजा था नाम, तो महसूस किया गया नगर विकास की ओर से बारह सौ पचासी सूचियों का कि पूरे बिहार में इतनी नहीं आ रहा है, Lalganj में इतनी क्यों, रिजेक्ट कर दिया, भेज दिया, वह छांट करके भेजिए।
हम्म हम्म
आखिर उन्होंने महसूस किया, अगर मेरे ख्याल से जो पांच अभी तक पास हुआ है फेज में, अगर संपूर्ण संचिका को भेज दिया जाए जांच के लिए राज्य में, तो पाँच से दस परसेंट ही वह फाइनल स्वीकृत सही तरीके से माना जाएगा, बाकी नब्बे से पंचानवे परसेंट पर एफ आई आर होगा।
हम्म बहुत होगा।
और उसमें संबंधित किरानी, पार्षद, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, कार्यपालक सभी पर एफ आई आर होगा, सभी जेल जाएंगे।
वो पांच फेज कब से कब तक का हुआ है पास, कौन साल से कौन साल?
2017 से सर सब बाईस तक का है, इक्कीस तक का है सर, इक्कीस बाईस में, इक्कीस में तो गया ही था छठा फेज जो लौट आया है
बाईस तक का, बाईस तो चल ही रहा है, मतलब इक्कीस पहले तक का होगा, इक्कीस पहले तक का, बारह सत्रह से इक्कीस तक का।
जी।
अच्छा, फिर से हम वो सवाल दोहराएंगे जो आप बच गए बोलने से। सबसे ज़्यादा करप्शन किस बारे में आपको दिख रहा है इस योजना में?
योजना में सर सभी वार्ड में लगभग है, हम स्पेशल नहीं बताएंगे किस वार्ड में, लेकिन मोटा मोटी पब्लिक से आना जाना हमारा है, सभी वार्ड में कुछ दो चार गो पाँच गो पब्लिक का कहना है।
दो हज़ार के बाद बहुत मिनिमम केस है ना, फिर दो गो चार गो पाँच गो।
सर जी लोकतंत्र में एक भी आरोप आ गया तो आप आरोपी है। आप अगर पूरा कपड़ा साफ पहने हुए एक छींटा भी पड़ गया तो आपका कपड़ा पर धब्बा लग गया सर।
घूस का क्या प्रोसेस है?
जी, घूस की भी है सर। किसी भी वार्ड में बिना घूस के एक भी मकान पास नहीं हुआ है, चाहे घूस एक सौ रुपया हो, दो सौ रुपया हो, चाहे बीस हज़ार हो, लेकिन सबको लगी है।
हम्म। दो सौ रुपया तो काल्पनिक है, दो सौ रुपया कौन लेता है?
नहीं सर जी, बिल्कुल लिया है। एक रुपया घूस वाला भी जेल गया है, सत्तर हज़ार फाइन लगा है।
नहीं नहीं, दो सौ रुपया थोड़ा ना लेगा, हम तो सुने हैं महंगा मोटा मोटा घूस लेता है आवास योजना पे।
जी बिल्कुल, हम छोटी राशि इसलिए बता रहे हैं कि हो सकता है आपको विश्वास नहीं होगी, लेकिन जनता से हम लोगों का रूबरू होना प्रतिदिन होना होता है।
हाँ। आपके नज़र में कोई है जिससे घूस लिया गया है?
काफ़ी लोग हैं, अभी तो नाम हम नहीं बतला सकते हैं, नाम की सूची हमारे पास अभी नहीं है, लेकिन काफ़ी लोगों से ली गई है।
नाम लेके बताएंगे? हम्म। हम्म। प्रूफ कर सकते हैं टाइम आने पे?
हाँ बिल्कुल प्रूफ कर देंगे।
घूस का तो प्रूफ होता नहीं है।
वह आदमी कहेगा कि हमने घूस दिया है तो बयान देगा, तो वह कोई गलत आरोप लगाएगा, उसका खंडन कर देगा जो लिया है, जो कहे कि नहीं लिया हुआ।
हाँ, बयान दे देगा, बयान देगा।
ऑडियो रिकॉर्डिंग रखा हुआ है सर, नगर पालिका के स्टाफ के द्वारा घूस लिया हुआ राशि का ऑडियो रिकॉर्डिंग जो समय पर निकाला जाएगा।
कब कब आएगा समय वो?
बहुत जल्द आएगा समय, लोग सफाई तो दे कि नहीं लिया गया है।
आप इसी यार में चुनाव लड़ने की तैयारी फुल मूड में कर रहे हैं क्या?
सर जी तैयारी हम नहीं कर रहे हैं, हम उजागर कर रहे हैं भ्रष्टाचार का, गड़बड़ियों का।
तो
अगर जनता को मालूम हो, जनता को लगे कि योग्य है, चुन ले, हमको बुलाए, तो हम ना भी नहीं कहेंगे सर जी।
हम्म। अच्छा, सत्रह सत्रह आ गया, आप पे भी फिर से आरोप लगा कि आप खाली सत्रह का ही बात करते हैं, इधर का कुछ बात?
सर हमसे पूछा जाए जो हमारे पास संज्ञान में आया है शिकायत।
बाढ़ के समय में नगर परिषद का क्या योगदान रहा है?
हाँ सर, बाद के समय में सर पिछले साल सितंबर से अयाज तूफान के बाद से लालगंज शहर की स्थिति बहुत नारकीय हो गई बाढ़ की।
हम्म। हम्म। आपका मोहल्ला पूरा खत्म था,
जी सात आठ एक नौ दस काफ़ी वार्ड चार प्रभावित रहा है, सभी लोग देखे हैं।
डूबा हुआ था। हम्म। हम्म।
उस समय सर स्थिति हम लोग देखते हैं तो शरीर कांप जाता है कि कितनी भयानक स्थितियों से यहाँ के लोगों ने धैर्यपूर्वक बर्दाश्त किया। कोई लोग उस समय पूछने नहीं आया जनप्रतिनिधि, जो अपने आप को विकास पुरुष कहा करते हैं कि हमने शहर का विकास किया, उनसे पूछ लीजिए शहर में क्या विकास किया।
आपके वार्ड में ही देखो सामुदायिक किचन को लेकर बड़ा हंगामा हुआ था।
सर उस संदर्भ में हम आ रहे हैं कि जब उस समय सामुदायिक किचन चालू हुई तो इस समय बहुत बड़ा घोटाला हुआ सर।
हम्म।
अंचल अधिकारी लालगंज ने भी सामुदायिक किचन या बाढ़ के नाम पर खर्च किया। हमने सूचना के अधिकार में मांगा कि आपने इस मद में कितनी राशियां खर्च किया, नहीं दिए।
अब सर कार्यपालक पदाधिकारी नगरपालिका ने भी खर्च किया, कहाँ कहाँ खर्च किया दोनों कोई नहीं बताया, कितनी राशियां खर्च किया नहीं बताया, कहाँ कहाँ से पैसा आया नहीं बताया।
हम्म।
बल्कि सच्चाई है कि सभी लोगों ने, या तो कुछ वार्ड पार्षद लोगों ने या कुछ जनता ने ही पॉकेट से खर्च किया, नगरपालिका और अंचल से कोई राशि खर्च हुई ही नहीं। वह सब अगर खर्च हुआ भी तो सिर्फ कागज पर लूट खसोट हुआ। यह पब्लिक को सार्वजनिक किया जाना चाहिए।
तो ये ये आरोप तो बहुत संग, मतलब संगीन है, क्या कि बहुत जगह चल रहा था, किचन चल रहा था।
जी, वह सब पब्लिक के द्वारा या वार्ड पार्षद के द्वारा चलाया गया है।
नहीं, हम इसका लाइव हम तो नाम लेके बोलेंगे कि वार्ड एक में एल पी शाही कॉलेज में चला सामूहिक किचन, एक आपका यहाँ जो बैनर विवाद हो गया था आप ही के वार्ड में, उधर जो स्कूल पे चला, सुरैना सुरैना मंदिर में चल रहा था आपका, ये वार्ड आठ में भी ये कहीं से चलवा रहे रहे थे।
जी। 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 जी जी।
तो वो लोग जो चल रहा था वो क्या पब्लिक में से चल रहा था कि फिर उसमें भी नगर परिषद कुछ तो योगदान दिया होगा या फिर स्थानीय वार्ड दिया हो?
सर पब्लिक के पैसा से, पब्लिक के पैसा से चलाया गया है। अभी वार्ड नंबर सात में यहाँ मनोज भैया के घर के नज़दीक चलाया गया था, तो पब्लिक लोगों ने चंदा देके चलवाया है।
हम्म।
और आप बोल रहे हैं वहाँ के बारे में, पटवा टोली के बारे में,
हम्म।
वो जो नगर भवन है, तो वहाँ के वार्ड पार्षद आप बोर्ड देख लीजिएगा टांगे होगा, उन्होंने अपना निजी पॉकेट से खर्च करके चलवाया है।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, वहाँ बैनर लगा रखा है।
जी बिल्कुल, बैनर लगा हुआ तो हम लोग भी देखे हैं, उन्होंने अपना पॉकेट से लगवाया है।
हम्म।
जनता परेशान है तो उसको हम कुछ दे, व्याकुल है।
तो फिर फंड आया तो गया कहाँ? फंड तो आया ही होगा।
सवाल यही है कि अगर कार्यालय नगर पंचायत, नगर पालिका या अंचल कार्यालय से जो फंड आया वह गया कहाँ, सवाल यह है।
तो ये तो वही हो गया कि फिर फंडो रख लिए, अब भाइयों लूट लिए कि हम करवा लिए, हम करवा लिए,
रख नहीं लिए सर जी, उसका लूट हुआ है।
मतलब लूटियो लिए आप भाई हो कि हम करवाए हैं, हम खिला रहे हैं।
जी बिल्कुल लूट लिया हुआ। कितनी राशियां आई, कितनी राशियां खर्च हुई, और दो जगह तीन जगह से क्यों?
हम्म।
सरकार को ऑथोराइज करना चाहिए सिर्फ एक जगह को, या तो नगर पालिका खर्च करती या अंचल करती। अब दोनों ने खर्च किया, दोनों कोई नहीं बता रहा है कितनी राशियां मेरे पास आई, मैंने कितनी राशियां खर्च किया। बहुत बड़ी मुद्दा है सर इसमें।
छोटा सा बात तो हमको ये भी पता है कि छिड़काव के लिए आया था बहुत सारा, आज तक पड़ा हुआ है, कभी छिड़काया गई नहीं गई, जबकि मच्छर से पानी से लालगंज परेशान, कीचड़ से।
जी। जी बिल्कुल। बिल्कुल। सर आप तो छिड़काव देख रहे हैं, हम देख रहे हैं उस छिड़काव मशीन को कि पांच बार खरीद हुआ कागज पर, पांच बार, एक बार नहीं, आप खोज लीजिए पांच बार मशीन।
हैं, आया है एक बार नहीं आया,
आठ में भी हम देखे हैं स्टैंडिंग कमेटी का फैसला, उसमें भी खरीदा है। बहुत सारा सामान ऐसा खरीद हुआ है सर जी, बहुत ऐसा सामान है, कई कई बार खरीद हुआ, और जांच कीजिएगा तो मालूम हुआ कि है ही नहीं।
पांच बार खरीदाया है।
आखिर सड़ गया, गल गया, टूटा है, डैमेज है, तो होना चाहिए ना सर।
कितना का आता है वो
अब तो सर वही लोग बताएंगे कि किस सामान कब कब हम खरीदे हैं,
आपको नहीं लिस्ट, उसका रकम कुछ लिस्ट नहीं पता आपको? तो उसका लेके बैठे हुए थे शौचालय मूत्रालय वाला का।
वो सब है सर।
हम्म।
लेकिन अब विशेष उस जिस योजना के बारे में आप बात कर रहे थे, कार्यालय के लोग ही बताएंगे कि कितना खर्च हमने किया है उस पर, क्या क्या खरीदा है, कब कब खरीदा है। उनके पास अगर ब्यौरा नहीं होगा तब हमसे दो दिन का समय दीजिएगा तो हम पढ़ के ब्यौरा ला देंगे।
हम ला देंगे।
निकालिए निकालिए। अभी हम संतोष जी से भी लगातार बात करेंगे चुनाव तक, हर हफ्ते, हर एक डेढ़ हफ्ते बात करेंगे टॉपिक पे।
हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
आज का फिर वही टॉपिक था कि आवास योजना पे क्या चल रहा है। मोटा मोटी समझाने की कोशिश की है कि कैसे चल रहा है, कितना घोटाला हो रहा है, कहाँ कहाँ घोटाला हो रहा है, कहाँ जगह बनता है, कहाँ से नेता पैसा पैसा खींच लेते हैं। ये सब लोगों को बताने की एक जागरूकता के लिए जरूरी था। नाम किसी का हमने फिर नहीं लिया है, पिछली बार भी नहीं लिया था। फ़ोन करना है तो कर सकते हैं, हम बैठ के बात करने को तैयार हैं। लेकिन कहना यह है कि जनता को समझाना मकसद है कि कहाँ घोटाला का जगह बनता है, जहाँ से घोटाला हो जाता है।
जी।
जैसे उन्होंने बताया कि बाढ़ आया था तो अंचल से भी खर्च किया गया, पर नगर परिषद पर, नगर पालिका था, पालिका था उस समय तक, नगर पालिका से भी खर्च किया गया, लेकिन बता कोई नहीं रहा है कि कहाँ से कितना पैसा आया, कहाँ खर्च हुआ।
जी। जनता ने भी किया है, वार्ड पार्षद ने भी खर्च किया है।
जनता ने भी किया है, सबने किया है। एक तो एग्जाम्पल ही दे दिया कि बैनर टांग के चल, चला है वहाँ पे। एक सवाल और है आपसे कि जो आप कार्यालय खर्च का नाम ले रहे थे, आवास योजना में जो कार्यालय खर्च के नाम पे लिया गया है छः हज़ार ग्यारह हज़ार, कौन लेता है ये?
अब जो स्थानीय उससे संबंधित कर्मी है या जो लोग इससे जुड़े हुए हैं वही लोग आकर लेते हैं। पचास से अधिक पब्लिक हमको आकर कंप्लेन कर चुका है इस मुद्दा में, उन्नीस वार्ड का जी, कि इतना इतना रुपया मांगा है, कोई रसीद पुर्जा नहीं दिया है, तो उसको घूस ही कहा जाएगा।
कि पैसा मांगा है कार्यालय खर्च करना, बदले में कोई रसीद कुछ पर्चा कुछ देता है? हाँ पर्चा नहीं तो अब कार्यालय खर्च है तो फिर या तो ये बताए कि कार्यालय में कहीं चढ़ा रहा है कि नहीं चढ़ा रहा है, लेके गया है, और नहीं तो फिर तो घूस है, नहीं तो फिर पर्ची दो।
जी। जी बिल्कुल, बिल्कुल घूस है, तो उसको तो हम लोग घूस ही मानेंगे।
हाँ
पचास से अधिक पब्लिक कहा है, जिस दिन अगर आप समय दीजिएगा तो हम सभी पब्लिक को बुला देंगे, पब्लिक के सामने आप समझ लीजिएगा।
हम्म। वो भी लेंगे, चुनाव आने दीजिए नज़दीक, उस पर भी लेंगे हम।
जी बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, जी बिल्कुल। हम तो चाहेंगे कि आप मीडिया के लोग शारदा सदन पुस्तकालय में या किसी सार्वजनिक जगह में सभी जनप्रतिनिधियों से एक बैठक कराइए और रखिए सवाल जवाब का, जो प्रश्न है हम उठाएंगे, अगर वो जवाब दे दे।
आपको क्या लगता है आएंगे लोग?
रखना चाहिए सच्चे, तभी सच्चे अर्थों में
आएंगे लोग? ये शामिल होने आएंगे लोग? जन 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 जनप्रतिनिधि तो सीधे कहेंगे नहीं।
आना चाहिए। नहीं आएंगे तो जनता के तो नजर में आएगा। नहीं तो क्यों नहीं आइएगा? जब आप चोर नहीं हैं तो आपको तो आना चाहिए, जनता के सामने आकर जवाब देना चाहिए, क्यों नहीं आइएगा? आप लंदन यूनिवर्सिटी या कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए हैं कि जिस पर निगरानी में केस है, आज जाल फरोश काम किए हुए उसको आप एग्जीक्यूटिव अफसर का चार्ज दे दिए हैं। जनता को जवाब देना होगा सर जी, आपको एलिगेशन लगाना होगा, एलिगेशन जो आप लगाते हैं उसको आप सफाई देना होगा।
ठीक, चलिए, तो ये थे हमारे साथ संतोष जी, वकील हैं पेशे से, मैं Prakash Chandra पेशे से पत्रकार, हमारे पीछे कैमरा के सहयोगी चंद्रशेखर जी मेट्रो बिहार के। बात चल रही थी कि आवास योजना कैसे है, क्या चल रहा है Lalganj में, आवास योजना पे कहाँ धांधली हो रही है, किनको मिल रहा है किनको नहीं मिल रहा है, कैसे कैसे इस पे क्या खेल चल रहा है, कैसे वोट बैंक की राजनीति हो रही है, उन सब पे हमने बात की। बीच में ये भी पूछा शुरुआत में कि नगर अध्यक्ष पद के तानाशाह होने का कितना खतरा है, जो भी सभापति बनेंगे उनके डिक्टेटरशिप आने का क्या खतरा है, क्या फ़ायदा क्या नुकसान, सब पे बात की है। ये हमारा वकील साहब से बात करने का दूसरा एपिसोड है। आगे और भी विभिन्न मुद्दों पर बात करेंगे, जिसमें भी सड़क है, एक बस स्टैंड का मुद्दा है, lalganj में कई सारे अतिक्रमण के मुद्दे हैं, ज़मीनों पे कब्जे हो रहे हैं उनके मुद्दे हैं, बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिस पे हम बारी बारी से बात करेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये पसंद आया हो तो हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने सवाल या फिर अगर आपको कुछ और पूछना हो तो हमें कमेंट में अपने सवाल ज़रूर बताइए। तब तक के लिए धन्यवाद। धन्यवाद आपका संतोष जी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।